ओम शांति। मेरा नाम अंजलि अरोरा है, मैं मुंबई से हूँ और मैं बॉलीवुड इंडस्ट्री में काम करती हूँ। मैंने सीरियल्स किए हैं जैसे कि शक्तिमान, बंधन, आंगन, कश्मीर आजकल, जहन्नुम से वापसी, हैप्पी होम, नरगिस, कल्पना, इधर कमाल उधर धमाल, नव्या स्टार प्लस पे, कलर्स पे ये प्यार ना होगा कम, तेनाली रामा सब टीवी पे, क्राइम पेट्रोल की बहुत सारी स्टोरीज़ की हैं, सावधान इंडिया वगैरह वगैरह। कुछ फिल्म्स की हैं, एंकरिंग बेस्ड प्रोग्राम्स की हैं और मेरा खुद का Production House भी है ओम साई राम क्रिएशंस के नाम से, जिसमें मैंने फिल्म्स भी बनाई हैं, डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई हैं दूरदर्शन के लिए। और इस ब्रह्माकुमारी संस्था से मैं करीब एक साल से थोड़ा ऊपर हुआ जुड़ी हूँ। एक्चुअली जुड़ी तो मैं 2013 से हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा, मेरी एक फ्रेंड है वो डायरेक्शन में थी, बहुत बोलती थी तुम यहाँ चलो चलो चलो, तो मैं जाती थी ऑफ एंड ऑन, लोखंडवाला में कभी-कभी जाती थी और कोर्स भी किया। लेकिन उस समय क्या होता है, मैं भक्ति में थी तो मैं उस हिसाब से जाती थी कि जैसे मंदिर में जाते हैं ना, पूजा करते हैं तो कुछ मिलेगा, तो मैं ब्रह्माकुमारी में भी उसी एंगल से जाती थी कि शायद यहाँ भी कुछ मांगने के हिसाब से, तो थॉट्स उस तरह के थे, तो इसलिए कोर्स भी उसी एंगल से किया, तो बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आया। तो कर कर के वक्त बीतता रहा और मेरा बेटा जो कि वकील था उसने भी थोड़ा बहुत कोर्स किया। फिर अचानक कुछ सडन ऐसा हुआ 2017 में, मतलब मेरा अचानक से मेरे बेटे ने शरीर छोड़ दिया जो कि वकील था, 28 अगस्त 2017। उसके बाद बीइंग एन एजुकेटेड वुमेन और घर का एटमॉस्फेयर ऐसा, मेरा एक छोटा बेटा है और हस्बैंड है, तो हम लोग रोते नहीं थे कि एक दूसरे को स्ट्रेंथ कम ना हो, तो लेकिन अंदर घुटन तो होती थी ना। और एक माँ के लिए तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात है ये कि बहुत, इससे बड़ी दुख की बात नहीं हो सकती कि उसका बेटा चला जाए। लेकिन जब उस बेचैनी के बाद मुझे कहीं लगा कि क्या करूँ क्या करूँ, तो शांति ढूंढ रही थी, तो मैंने मेरी फ्रेंड को फ़ोन किया, क्या तुम ब्रह्माकुमारी जाती हो ना, तो मुझे वो तुम्हारा माउंट आबू में है ना, तो मुझे वहाँ जाना है, तो फॉर अ चेंज हो जाएगा। तो she said ऐसे तो नहीं जा सकते आप, सेंटर के थ्रू ही जा सकते हो। तो मैं सेंटर में गई, वहाँ सब जानते ही थे क्योंकि कोर्स भी पहले किया हुआ था। तो उन लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया ना कि जैसे मतलब बहुत प्यार से और संभाला उन्होंने मुझे, और उन्होंने मुझे ज्ञान दिया कि कोर्स जबकि मैंने किया हुआ था फिर भी मेरे को वो समझ नहीं थी। फिर उन्होंने मुझे समझाया कि ऐसे आत्मा नहीं मरती, अगर आप दुखी होगे तो वाइब्रेशंस कैसे वहाँ पहुँचेंगी। तो वो जो मेरा टर्निंग पॉइंट था लाइफ का, उसके बाद मैं हर स्थिति में मुझे लगा कि नहीं, मुझे स्टेबल रहना है और मन में दुखी नहीं होना है, because ये तो चक्र है, मतलब कहीं ना कहीं हम सबने शरीर तो छोड़ना ही है। उसके बाद मैं माउंट आबू आई। जब माउंट आबू में आई तो यहाँ का तो एक्सपीरियंस अमेजिंग। यहाँ तो मतलब कहते हैं ना, जब हम फोटो खिंचवाते हैं तो हम स्माइल करते हैं, लेकिन यहाँ तो हर के चेहरे पे मैंने देखा स्माइल ही स्माइल है। और किसी को भी ग्रीट करना मतलब ओम शांति कह के इतना अच्छा फील हुआ। और मतलब मुझे इतने एक्सपीरियंसेस हुए कि मुझे लिटरली फिर मैंने दोबारा एक बार फिर कोर्स किया और इस ज्ञान को अच्छे से समझा। आज मुझे एक साल से ऊपर हुआ है और मैं छः सात बारी यहाँ पे माउंट आबू आ चुकी हूँ। मतलब मेरा ये घर बन चुका है एक्चुअली, बन चुका नहीं, बन बना ही हुआ था, मैंने इसको पहचानने में शायद देर करी। और आज मैं परमात्मा ने, शिव बाबा ने मुझे इस लायक बनाया, इस निमित्त बनाया कि आज मैं यहाँ पे करीब ग्यारह बारह डेलीगेट्स भी लेके आई हूँ। और बाबा ने निमित्त बनाया कि सिंटा, सीनियर आर्टिस्ट एसोसिएशन है बॉम्बे में, जिसमें जितने भी एक्टर्स हैं सभी कलाकार उसके मेंबर्स हैं, मैं भी उसकी लाइफ मेंबर हूँ। तो मुझे उसका मौका मिला यहाँ सिंटा की सर्विसेज शुरू करवाने का। बहनें वहाँ पे क्लासेस लेती हैं, जिससे एक्टर लोगों को पता चल पाया कि ब्रह्मा कुमारी भी कुछ है और यहाँ से क्या हासिल होता है। एक्चुअली स्पीकिंग ब्रह्माकुमारीज में सबने देखा है, हमारे साथ जो लोग आए उन्होंने सबने चमत्कार यहाँ पे जो पहली बार आए हैं उन्हें भी मिराकल्स हुए हैं, चमत्कार उन्होंने महसूस किए हैं कि यहाँ पे ब्रह्मा कुमारी सिर्फ देते ही देते हैं और लेने में क्या लेते हैं वो, आपके विकार, क्रोध दे दो, आपके कोई भी विकार है वो दे दो उन्हें, और ले लो उनसे शांति ले लो, ज्ञान ले लो। मतलब इतनी अच्छी अच्छी बातें वो देते हैं। तो मैंने तो मतलब ये समझिए कि बस जीवन सफल हो गया, क्या बताऊं आपको। Thank you.